लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
पूरी दुनिया इस समय कोरोना वायरस के खिलाफ जंग लड़ती हुई नजर आ रही है। दुनिया में इस महामारी से अब तक लाखों लोगों की जान जा चुकी है। बहरहाल इसी बीच कोरोना संकट के बीच दुनिया भर के लोगों के लिए एक बड़ी राहत भरी खबर सामने आ रही है। खबर मिल रही है कि चीन के वुहान से उठा खतरनाक कोरोना वायरस अब धीरे धीरे ठंडा होता जा रहा है। जी हां, हाल ही में इटली के टॉप डाक्टर्स ने दावा किया है कि कोरोना वायरस धीरे धीरे अपनी क्षमता खो रहा है और अब उतना जानलेवा नहीं रह गया है। इटली के लोम्बार्डी के सैन रफेल अस्पताल के प्रमुख अल्बर्टो जंग्रीलो ने हाल ही में एक मीडिया चैनल को दिए एक साक्षात्कार में बताया कि कोरोना की घटती क्षमता लोगों के लिए राहत भरी खबर है। उन्होंने बताया कि क्लिनिकल रूप से कोरोना वायरस अब इटली में मौजूद नहीं है। पिछले दस दिनों की जांच में जो तथ्य सामने आए हैं, उससे पता चलता है कि वायरस दो महीने पहले की तुलना में अब बेहद कमजोर पड़ गया है। हालांकि सरकार ने इस दौरान लोगों से पूरी सावधानी बरतने की अपील की है। हमें अभी जल्दबाजी नहीं करनी है। फिलहाल हमें बहुत ज्यादा सावधानी रखने की जरूरत है। बता दें कि कोरोना के कारण इटली में भी बहुत ज्यादा मौतें हुई हैं। मौतों के मामले में इटली तीसरे स्थान पर है, लेकिन अब धीरे-धीरे इटली में स्थिति सुधरती हुई नजर आ रही है। बता दें कि सबसे ज्यादा कोरोना वायरस से मौतें सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका में हुई हैं। वहीं कोरोना की वैक्सीन को लेकर भी अधिकतर देश अपनी लैब में दिन रात लगे हुए हैं।